दोस्तों गराब भी इशान किशन कोहली और धोनी को बैतरिन खिलाडी मांते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों जीत के बाद तो वीराट कोहली ने भी इशान किशन की तारीफों के बुल बान दिये हैं और वो रास भी खोल दिया है जिसके चलते उन्होंने इशान किशन का दोरा शतक बनवा दिया आखिरकार कैसे कोली ने इशान किशन की मदद करी और इशान किशन पर क्या कह गए विराट कोली जीत के बाद और इतने सालों बाद अपना शतक लगाने के बाद दी आपको उनके बयान का पूरा वीडियो दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है इशान किशन बाबर आजम और इस्वान में सबसे बहतर कौन है नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएगा दोस्तो भारती गर्गटीम भले ही वंडे सीरीज हार चुकी है लेकिन तीसरे मैच को कुछ ऐसे जीती है कि मानो हमारे पिछले मैचों के दोनों गम ही सारे दूर हो चुके हैं दोस्तो तीसरे वंडे मैच की बात करें तो इतनी अच्छी बल्ले बाजी शायद भारत में पिछले एक साल में नहीं की होगी जितना इस मैच में करके दिखाई पिछले दो मैचिस में दोस्तो हमारी भायरती टीम बड़ी पूरी तरीके से हारी लेकिन इस मैच की शिरुबात होई धमाकेदार बल्ले बाजी से ये दमाका किया दोस्तो हिशान किशन ने बांगले देश की सरजमी पर चोटिल रोहीती शर्मा की जगए मैदान में उतरे इशान किशन ने मानो शतक नहीं 12 शतक जड़ने का मिशन ही ठान लिया हो और दोस्तो जैसे ही उन्हें कोहली का साथ मिला और नोने अपना पचासा पूरा किया उसके बाद तो मानो इशान किशन ने गाड़ी का सिक्स्त गेर लगाया और पीछे मुड़कर नहीं देखा सतर से पचितर गेंदों में दोस्तो अपना शतक पूरा करने के बाद इशान किशन ने केवल चौके और छखकों में डील करी दोस्तो आपको हैरानी होगी जान करें कि मातर 126 गेंदों के अंदर इस खिलाड़ी ने पूरे 200 रन लगा थी और इस पारी में न जाने कितने ही चौके शामिल थे 5-12 छक्के भी फिर इशान किशन की ये खुबसूरत पारी तोस्तो 210 पर समाप्थ हो गई लेकिन फिर कोहली का दुपवान आया और कोहली ने भी ऐसी जान डाल दी कि सालों का इंतिजार खदम हो गया 203 साल बाद जो शतक का सूखा था उसे खदम करते हुए विराट कोहली ने भी बंडे इंटरनाशनल में अपना एक और शतक जड़ा 91 गेंदे 113 रन 11 चोके और दो चक्कों की मदद से कोहली की 113 रन की शामदर पारी भी आज हम सब ने देख ली 200 फिर बंगलादेशी टीम को पूरे 410 का टार्गेट मिला साइड सी बात है इतना बड़ा लक्षे चेस करने के लिए बड़ी पारियां बड़ी पार्टनर्शिप्स चाहिए थी लेकिन आज हमारे गेंदबाज भी तैयार थी दोहार से सीख कर आ रहाए सब कुछ आज हमारे गेंदबाजू की टोली ने सारी महनत इस तीसरे वंडे मैच में छोक थी 200 पारी के 11 ओवर अभी हुए नहीं थे हमारी के अंदबाजी के के बंगलादेश की टीम के बड़े से बड़े तीन विकेट गिर गई थे इन मैंने मुल वन लिटन दास का भी नाम शामिल था और फिर तो बंगलादेशी टीम कैसे तास के पत्तों की तरह ढई चलिए आपको एक आंकड़ा बताते हैं 124 पर दोस्तो चार विकेट थे बंगलादेश के कि कैसे कोहली ने खुद मदद की इशान किशन का तोरह शतक बनवाने में दोस्तों आपको बता दे जीत के बाद विराट कोहली ने अपने बयान में का ये जीत वागई में याद कर रहेगी 400 रन किसी वनडे मैच में बनाना अपने आप में एक बहुत बड़ी सफलता है और इस सफलता के पूरे हकदार मेरे नजरिये में तो इशान किशन ही है इशान किशन क्या खूब बैटिंग करके दिखाई आपने ऐसे युवा टैलेंट जब आगे आकर देश के लिए बल्लेबासी करती हैं तो दिल से खुशी होती है और आज जब वो अपना शतक लगा रहे थे तो मैं लगातार उनसे यही कहा रहा था अब अब अपने शतक के बेहत करीब आगए हैं थोड़ा विनमर होके खेलिए शतक लगाईए और दोहरे शतक तक जाईए जिसके बाद जिवा खिलाडी ने बिलकुल वैसा ही किया ऐसे खिलाडी बहुत कम होते हैं जो जोश और होच दोनों को मिला कर खेलें और रिशान उसी का नतीज़ा है शायद तवी वाज 210 चन बनाने में काम्याब हो पाए जो शायद वन्डे इंटरनेशल में किसी के बसकी भी नहीं बनाना होता ये जीत का हकदार पूरा देश है पूरी टीम है जिन्होंने लगातार महनत करी लेकिन हम भारे मैं सबसे माफी मांगना चाहूँगा कि हम जीत तो नहीं पाए लेकिन आने वाली सभी वन्डे सीरीज को जीतेंगे और इशान किशन को भी खिलाएंगे दोस्तों विराट कॉली ने इशान के कसीदे पढ़ दिये और आखिरकार ऐसा हो भी क्यों ना इशान किशन एक ऐसे खिलाडी बन चुके हैं जो भारत के अच्छे बैट्समैन विकेट कीपर के साथ साथ ओपनर भी रहेंगे लेकिन आप सभी को क्या लगता है इशान किशन सैंसन वब पंत में सबसे बेतर कौन है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को दनेवाद